दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्र पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी पुलिस कांस्टेबल वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं। वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक्स है जिन्हें आप लोग ले सकते हैं। ये स्टडी GUIDE है जिसमें तीन हजार से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हुए हैं और इसमें पांच सॉल्व पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी प्रकार से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये PRACTICE SET की बुक है जिसमें पंद्रह PRACTICE SET दिए हुए हैं, पच्चीस सौ से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हुए हैं। PRACTICE SET में प्रश्नों का स्तर वही रखा गया है जिस प्रकार के प्रश्न पुलिस कांस्टेबल वैकेंसी में पूछे जाते हैं। वहीं पर अगर हम स्टडी GUIDE की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग उत्तर प्रदेश पुलिस के बारे में दिया हुआ करंट अफेयर भी इसी बुक में है, सॉल्व पेपर भी इसी बुक में है। साथ में पूरा का पूरा जो डिस्क्रिप्टिव स्टडी मटेरियल है यूपी पुलिस भर्ती का, सारा का सारा जो सिलेबस इसमें कवर किया गया है। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक्स दोनों आपको मिल जाएंगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने DESCRIPTION बॉक्स में दे दिया है, वहां पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्तियों को लेकर के कल प्रदर्शन हुआ और वैसे तो ये प्रदर्शन बत्तीस दिनों से चल रहा है, उसको लेकर के समाचार पत्रों में जानकारियां दी गई हैं। जैसे लिखा कि हर परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी और छह लाख रिक्त पदों को तत्काल भरने जैसे सवालों को लेकर के संयुक्त युवा मोर्चा के बैनर तले प्रदेश व्यापी आंदोलन तेज करने का निर्णय लिया गया है। रोजगार को लेकर के जारी प्रदेश व्यापी मुहिम और प्रयागराज में बत्तीस दिनों से अनवरत जारी धरना प्रदर्शन के बावजूद युवाओं के वाजिब सवालों को हल करने को लेकर के सरकार के रवैये से युवाओं में नाराजगी है। आज बारह जनवरी, कल बारह जनवरी मतलब आयोजित एक वर्चुअल मीटिंग में यह निर्णय लिया गया कि छह लाख रिक्त पदों को भरने के लिए जो सरकार ने वादा किया था विधानसभा चुनाव के पहले, उसमें गंभीर नहीं है। शिक्षा सेवा चयन आयोग का तीस जनवरी तक विधिवत गठन हो। उच्च प्राथमिक विद्यालयों में छियालीस हजार बीपीएड शिक्षकों के लिए नियमित भर्ती, माध्यमिक विद्यालयों में योगा के पांच हजार पदों का प्रस्ताव अमल पर लाने, tgt pgt के विज्ञापन में पच्चीस हजार पदों को जोड़ने, LT GIC प्रवक्ता प्राथमिक शिक्षक भर्ती समूह ग व तकनीकी संवर्ग समेत अन्य विभागों में रिक्त पदों को तत्काल विज्ञापित किया जाए। तो कल मैंने इसके बारे में वीडियो बनाया था, आप लोगों ने देखा होगा था, देखा भी होगा और कल लाइव भी चला था लगभग एक से डेढ़ घंटे के आसपास। कड़ाके की सर्दी में युवा मंच का ये धरना प्रदर्शन सभी भर्तियों को लेकर के कर रहा है। युवा मंच का ये मानना है कि लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं, उसके पहले पहले सरकार या तो विज्ञापन निकलवा दे या फिर जो शेष भर्ती हैं जिनके विज्ञापन निकल चुके हैं उनके एग्जाम करवा दे। वहीं पर बिहार के फिर से एक लाख छात्रों की जिंदगी आज से बदल जाएगी। लिखा हुआ है कि नियुक्ति पत्र राज्य के करीब एक लाख युवाओं की नई पारी आज से शुरू होगी। उत्तर प्रदेश का हाल तो अभी आपने देखा कि धरना प्रदर्शन चल रहे हैं जगह जगह, और आज बिहार सरकार लगभग चौरानवे चौरानवे हजार छात्रों को सरकारी नौकरी देगी, आज नियुक्ति पत्र देगी।
लिखा हुआ है कि बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा दूसरे चरण में चयनित शिक्षकों को शनिवार को औपबंधिक नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। मुख्य समारोह गांधी मैदान में होगा। ये पोस्टर भी है और यहाँ पर दोनों भर्तियों के बारे में जानकारी दी गई है। दो भर्तियां लगातार बिहार से निकली हैं। लिखा प्रथम चरण में एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस शिक्षकों की बहाली संपन्न हुई थी और द्वितीय चरण में छियानवे हजार आठ सौ तेईस शिक्षकों को नियुक्ति पत्र है। तीसरी बहाली की भी घोषणा हो चुकी है कि चौबीस अगस्त को उसकी परीक्षा होगी। आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। अगली जो सूचना है और वो भी एक नई नौटंकी का है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने वर्ष 2024 का परीक्षा कैलेंडर जारी किया और इसके बारे में मैंने कल वीडियो बनाया था कि 2024 का परीक्षा कैलेंडर जरूर है, लेकिन 2024 की परीक्षा तिथि केवल एक ही है और वो भी pcs की है, जिसके बारे में ज्यादातर विद्यार्थियों को पहले ही पता था pcs का प्री है, pcs का मेंस है। उसके बाद में 2021-23 की पुरानी वैकेंसी है दो तीन, उन्हीं का प्री मेंस प्री मेंस लिखा हुआ है और विद्यार्थियों को इसमें झटका लगा है। कोई भी नई भर्ती 2024 के नए विज्ञापन की बात pcs के अलावा नहीं की गई है। हालांकि एग्जाम कैलेंडर में नीचे एक जगह लिखा हुआ है, साफ साफ क्लियर कर दिया गया है कि ये भर्तियां हैं सब फंसी हुई हैं, चाहे वो खंड शिक्षा अधिकारी हो, चाहे वो LT प्रवक्ता हो। शासन स्तर से समकक्षता के निर्धारण के बाद ये परीक्षाएं आरक्षित तिथियों में समायोजित की जाएंगी और अन्य भर्तियों की बात की गई है। तो LT वगैरह में समकक्ष अर्हता का विवाद है और जो दूसरी बड़ी वैकेंसियां हैं जैसे कृषि सेवा परीक्षा, सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा, योजना पाठ्यक्रम के संदर्भ में शासन को अनुमोदन मिलने के बाद आरक्षित तिथियों में समायोजित की जाएंगी। तो जो परीक्षा कैलेंडर में कुछ तारीखें आरक्षित की गई हैं, कहा गया है कि उन्हीं तारीखों में ये परीक्षा करवाई जाएंगी। पता नहीं हो पाता या नहीं हो पाता, पिछली बार भी बहुत सारी तारीखें आरक्षित की गई थी लेकिन हुआ कुछ भी नहीं था। खैर छोड़िए। और pcs परिणाम के बारे में जानकारी दी गई है कि कल किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए और ये भी बताया गया है इसमें कि एक हफ्ते के अंदर अंदर pcs 2023 का अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा। कुछ खास प्रश्न पूछे गए जैसे गंगा में सिक्का क्यों फेंका जाता है। आप लोगों को अगर आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, आप लोगों ने भी फेंका होगा। और इसका धार्मिक महत्व क्या है, धार्मिक महत्व है या वैज्ञानिक महत्व। एक अभ्यर्थी से पूछा कि इतनी जागरूकता के बावजूद दहेज प्रथा समाप्त क्यों नहीं हो रही है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग 43 पदों के लिए इंटरव्यू इसी माह के अंत से। लिखा है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जनवरी के अंतिम सप्ताह में सीधी भर्ती के 43 पदों और फरवरी के पहले सप्ताह में 10 पदों के लिए इंटरव्यू कराने जा रहा है। जो मांगा जा रहा है वो मिल नहीं रहा, जो नहीं मांगा जा रहा वो मिल रहा है। दरोगा भर्ती, कंप्यूटर ऑपरेटर के जो विद्यार्थी हैं वो परेशान हैं। कल धरना प्रदर्शन में भी आए थे कि उम्र सीमा में छूट दिया जाए, लेकिन यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं आप लोग, उत्तर प्रदेश सरकार ने दरोगा भर्ती खिलाड़ियों को आयु सीमा में पांच वर्ष की छूट दी है। इसके पहले भी इसी प्रकार से जो कांस्टेबल भर्ती थी खेल कोटे की, उसमें भी छूट दी गई थी और अंतिम तारीख को बढ़ाया गया था। लिखा दरोगा के इक्यानवे पदों पर कुशल खिलाड़ियों की सीधी भर्ती में डीजीपी ने आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट प्रदान की है। पहले न्यूनतम 21 और अधिकतम 27 वर्ष वाले खिलाड़ी दरोगा के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते थे। नए आदेश के तहत अब 16 से 32 आयु वर्ग के खिलाड़ी आवेदन कर सकेंगे। प्रदेश में शीतलहर भी शुरू हो गई है, उसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई है। लिखा है कि प्रदेश में शुक्रवार को शीतलहर का दौर शुरू हो गया है। ठंडी पछुआ हवाओं ने हड़ कपाना शुरू कर दिया, कोहरा भी लगातार घना होता जा रहा है। पुलिस भर्ती रेडियो ऑपरेटर का एग्जाम डेट कल घोषित कर दिया गया। लिखा उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने लखनऊ ने पुलिस रेडियो संवर्ग में प्रधान परिचालक, प्रधान परिचालक यांत्रिक, सहायक परिचालक एवं कर्मशाला कर्मचारी के पदों पर सीधी भर्ती की ऑनलाइन लिखित परीक्षा की तारीखों की घोषणा कर दी है। बोर्ड के अपर सचिव के मुताबिक सभी परीक्षाएं दो पालियों में होंगी। कर्मशाला कर्मचारी के पदों के लिए परीक्षा 29 जनवरी को होगी। वहीं पर 30 जनवरी को पहली पाली में कर्मशाला कर्मचारी और दूसरी पाली में प्रधान परिचालक और प्रधान परिचालक यांत्रिक परीक्षा आयोजित की जाएगी। और इसके आगे भी लिखा हुआ कि 1 फरवरी से 8 फरवरी तक सहायक परिचालक की परीक्षा दोनों पाली में होंगी। कर्मशाला कर्मचारी के 120 और सहायक परिचालक के तेरह सौ चौहत्तर और प्रधान परिचालक के 936 पदों के लिए परीक्षा होनी है। 18 फरवरी को पुलिस कांस्टेबल वैकेंसी की जो है एग्जाम होगा। वहीं पर बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती के बारे में भी जानकारी दी गई है, जिसके बारे में कल देर रात को वीडियो बनाया था। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बेसिक शिक्षा परिषद में बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस सहायक अध्यापकों की नियुक्ति के मामले में महत्वपूर्ण निर्देश देते हुए कहा है कि इस भर्ती में बचे हुए बारह हजार इक्यानवे पदों पर काउंसलिंग कराने के लिए विज्ञापन जारी किया जाए और काउंसलिंग का परिणाम फरवरी के अंतिम सप्ताह तक जारी कर दिया जाए। कोर्ट के इस आदेश से भर्ती विवाद के पटाक्षेप होने की उम्मीद है। यह आदेश न्यायमूर्ति सौरभ श्याम शमशेरी ने विनय कुमार पांडे सहित सैकड़ों अभ्यर्थियों की याचिकाओं पर दिया है। कोर्ट ने कहा कि यह आश्चर्यजनक है कि काउंसलिंग की जानकारी होने के बावजूद चयनित अभ्यर्थी काउंसलिंग में न शामिल होकर मुकदमे में लगे रहे, जबकि काउंसलिंग से संबंधित कोई तथ्य रिकॉर्ड पर नहीं है। और ऐसे में ऐसी स्थिति में सरकार और बेसिक शिक्षा परिषद बारह हजार इक्यानवे पदों पर नए सिरे से काउंसलिंग करे। वहीं पर शिक्षा मित्रों को सम्मानजनक मानदेय दे सरकार, हाईकोर्ट ने कहा है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया कि शिक्षा मित्रों को सम्मानजनक और आजीविका के लिए आवश्यक मानदेय का भुगतान करे। कोर्ट ने कहा कि मौजूदा समय में शिक्षा मित्रों को बहुत का मानदेय बहुत कम है। हालांकि शिक्षा मित्रों ने ये याचिका डाली थी समान कार्य समान वेतन के सिद्धांत पर, जिसको अस्वीकार कर दिया गया है। जितने सरकारी अध्यापक होते हैं उस तरह वेतन दिया जाए। कोर्ट ने कहा कि इस मुद्दे पर निर्णय विशेषज्ञ समिति द्वारा लिया जाना चाहिए, हाई पावर कमेटी, और इसलिए याची राज्य सरकार के सक्षम प्राधिकारी से संपर्क करें, सक्षम प्राधिकारी उनकी मांग पर विचार कर निर्णय लें। यह आदेश न्यायमूर्ति सौरभ श्याम शमशेरी ने जितेंद्र कुमार व दर्जनों शिक्षा मित्रों की याचिका पर दिया। वहीं पर जूनियर भर्ती का ये कोर्ट का ऑर्डर है वो आ गया, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर राहुल पांडे ने एक याचिका डाली थी जिसके बारे में मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी। ऑनरेबल जस्टिस है मनीष माथुर की बेंच का ये ऑर्डर है, आ गया है।
और इन्होंने पदोन्नति को रोकने को लेकर के याचिका डाली डाली थी और जिसमें यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि it has been submitted that opposite parties are conducting an exercise for promotion on the post of assistant teacher in the senior basic school and for headmaster in the junior primary school, but are taking non consideration such candidates who do not possess TET in the primary and upper primary level. तो इनका ये कहना है कि प्रमोशन की प्रक्रिया चल रही है और सरकार सीधे सीधे प्रमोट कर रही है, ये नहीं देख रही है कि कौन टीईटी पास है कौन टीईटी पास नहीं है। और भी बहुत सारे रूल का यहाँ पर हवाला दिया गया है राहुल पांडे की तरफ से कि एनसीटी की गाइडलाइन क्या है प्रमोशन को लेकर के, जो टीईटी पास होगा उसी को हेडमास्टर बनाया जाएगा या जूनियर में प्रमोट किया जाएगा। बहुत सारी चीज़ें इसमें लिखी हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कि फाइनली यहाँ पर ये देखिए एक छः सात सात पॉइंट इसमें दिए गए हैं और इसमें जो सरकार की तरफ से दो सप्ताह का टाइम मांगा गया था, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, और उनसे एफिडेविट मांगा गया था। नीचे काम की बात ये लिखी हुई है यहाँ पर, ये 22 जनवरी ये कोई डेट लगा हुआ है एज अ फ्रेश, और इसमें लिखा हुआ है कि till next date of listing it is directed that no promotional order shall be issued with regard to the aforesaid post with respect to district Pratapgarh. तो यहाँ पर निर्देशित किया गया है कि यहाँ पर कोई भी प्रमोशन का ऑर्डर नहीं होगा। और अंतिम सूचना है, नगर निकायों में रिक्त सत्रह सौ उनतालीस पदों पर जल्द होगी भर्ती। लोकसभा चुनावों के पहले सरकार नगर निकायों में रिक्त पदों को भरने को लेकर के तैयारी कर रही है। निकायों में विभिन्न संवर्ग के रिक्त सत्रह सौ उनतालीस पदों पर नियुक्ति के लिए जल्द ही भर्ती की प्रक्रिया शुरू करेगी। इनमें ग्यारह सौ बीस पद पर भर्ती मतलब सीधी भर्ती होगी और जबकि छह सौ उन्नीस पदों पर को पदोन्नति से भरा जाना है। ये सीधी भर्ती सीधी भर्ती वाले पदों के लिए अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजने की तैयारी है। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।